फौजी की पत्नी, दिल को छू लेने वाली कहानी। निकिता एक गरीब परिवार की लड़की थी। गाँव में सोलह सत्रह साल की उम्र होते ही शादी करने की जल्दी हो जाती है। निकिता की शादी करवाने के लिए उसका परिवार जल्दी में था, क्योंकि दो छोटी बहनें थीं। उसके पास भी शादी करने के अलावा कोई चारा नहीं था। वह दिखने में साधारण थी और घर के हालात भी दहेज देकर शादी करने के लिए अनुकूलित नहीं थे, इसलिए उसकी शादी जुड़ती नहीं थी। उसमें या गोत्र या कुंडली में कमी दिखाकर बहुत से रिश्ते मना कर देते थे। अंत में एक रिश्ता आया और उस लड़के ने उसे पसंद कर लिया। लड़का सेना में सिपाही था। बुजुर्ग लोगों ने शादी करने पर नाराजगी जताई और कहने लगे कि लड़का अपनी पत्नी को समय नहीं दे पाया और कल शादी हो गया तो पिता ने बेटी से पूछा। निकिता ने अपने पिता की परेशानी देखकर शादी के लिए हामी भर दी और शादी हो गई। निकिता अपने ससुराल चली गई। फिर कुछ दिन बाद पति ड्यूटी पर चला गया। निकिता अकेली रह गई। वह सोचने लगी कि घर बैठे बैठे क्या करना चाहिए। सास से पूछने के बाद ही वह पहली बार घर की सीढ़ियों से नीचे उतरी। यह गांव कैसा है, वह देखने गई थी। गांव बहुत बड़ा था, वहां उसे कोई नहीं पहचान सका। वह एक बड़ी दुकान के सामने चल रही थी, तभी एक दुकानदार ने आवाज़ लगाई और कहने लगा कि भाभी, कोई सामान चाहिए क्या? उसने दूर से नहीं कहा। कुछ दूर पर एक किसान अपने खेत का कृषि सामान लेकर शहर की ओर जा रहा था। उस किसान ने निकिता को सलाम किया और पूछने लगा, भाभी आज यहाँ कहाँ? इस पर निकिता ने उससे कहा, आपको क्या करना है, मैं कहाँ भी जाऊँ। फिर किसान ने कहा, भाभी अगर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो बस हमें बताना। धीरे धीरे निकिता आधा गांव घूम चुकी थी, लेकिन ऐसे किसी से कभी नहीं मिली जिसने उससे बात नहीं की है। निकिता का सवाल था, इतने बड़े गांव में हमने कभी घर नहीं छोड़ा और किसी को जानते भी नहीं हैं, और फिर भी लोग मेरे।
साथ इतना प्यार से पेश आ रहे हैं और मुझे इतना सम्मान दे रहे हैं। हमारे गाँव में कभी मैं पुरुषों से आँख भी, भी नहीं मिला पाती थी। लोगों की ऐसी गंदी निगाहें देखकर मैंने उम्र में आने के बाद घर से बाहर निकलना बंद कर दिया था। लेकिन यहाँ स्थिति इतनी उल्टी कैसे? घर जाकर उसने अपने सास से पूछा। सास ने कहा, ओह, तुम एक फौजी की पत्नी हो, इसलिए तुझे गाँव में इतना सम्मान मिलता है, जैसे मुझे माँ बनने से मिलती है। यह सुनकर निकिता की आँखों में खुशी के आँसू आ गए। उसका सीना गर्व से फूल गया। वह खुश थी कि उसने एक फौजी पति चुना।